सीजन टू एपिसोड सेवन स्टार्ट होता है और हमें जो सौल दिखाया गया है वो अपने यंग सेल्फ का है ये अब छोटा बच्चा है वो अपने डैड की शॉप में काम करता है फलोर वो सिप कर रहा होता है और फिर वो एक सेक्शन में जाता है वहाँ सब बुक्स रखी होती है वहाँ वो एक एडल मैगजीन भी देख रहा होता है फिर हमें दिखता है कि उसके जो डैड होते है वो काउंटर समाल रहे होते है वहाँ एक आदमी आता है वो आदमी वहाँ आकर बोलता है कि मेरा बेटा जो है उसे एक बहुती बड़ी बीमारी है उसी के लिए मैं सीटी में मेडिसिन लेने के लिए आया था मेरे बास जो भी पैसे थे वो मैंने खर्च कर डाले है मैं मेडिसिन लेकर वापस आ रहा था तो मेरी गाड़ी बन बढ़ गई अब मैं मेरे बेटे को यह medicine नहीं दे पाऊंगा वो Saul के father को बोलता है कि अगर आप मुझे 5 dollars दे देंगे तो मैं यहाँ से bus कर लूँगा और मेरे बेटी को यह medicine दे दूँगा चोटा Saul यह सब देख रहा होता है अपने father को वो पास बुलाता है वो बोलता है कि सब लोगों को पता है कि यहाँ तुम पैसे देते हो यानि कि तुम्हें full बनाना बहुत यासन है इसका son वेगरा कुछ भी विमार नहीं है उसके father उसे बोलते है कि अगर सचमुच में इसकी यह situation होगी तो अगर मैंने इसे help नहीं किया तो मुझे बहुत बुरा लगेगा Saul के father उस आदमी को बोलते है कि तुम्हारी car बन है तो मैं इसे start करने के लिए भी तुम्हें help करूँगा जब Saul के father अंदर जाते है तो Saul counter पर आता है वो जो आदमी वहाँ खड़ा होता है वो आदमी उसे cigarette मांगता है पूरे दो pack वो उससे buy करता है जिल में उस आदमी के ऐसी कोई भी situation नहीं होती वो आदमी फिर Saul को बोलता है कि दुनिया में दो type के लोग होते है एक wolf होते है और एक sheep होती है तुम्हें decide करना है कि तुम्हें क्या बनना है Saul के character का ये key moment हमें यहाँ पता चलता है Saul अपने dad की तरह weak नहीं होना चाता फिर से हम series में present में आ जाते है अब Saul Mike को defend कर रहा होता है वो Mike के साथ DA के office जाता है फिर Mike DA को बोल देता है कि टुको की वो गन नहीं थी वो उसे बुछते है कि क्या तुम्हारी गन थी Mike बोलता है कि मुझे पता नहीं है किसकी गन थी वो उसे प्रेस कर रहे होते है तो Saul बोलता है यह हमें नहीं पता कि वो किसकी गन थी टेखनिकली वो गन कहा सी भी आ सकती है वो Mike से बोलते कि क्या तुम्हें पैसे मिले थे ये सब करने के लिए और या तुम्हें धमकाया है वो से हिल्प कर सकते पर Mike को उनकी हैप नहीं चाहिए होती क्योंकि Salomon का बहुती डेंजरस होता है जब माईक और सॉल दोनों लिफ्ट पराते तो सॉल उसे बोलता है कि मुझे पता है कि साला मांका बहुत ही डेंजरस है मुझे भी एक experience उसके साथ आया है माईक को यह सब सुनने में इंटरेस्ट नहीं होता और माईक वहाँ से चला जाता है सॉल फिर अपने office जाता है अपने office को अपने office जाकर अपने assistant को बुलवाता है अपने assistant से वो उसका resignation letter लिखवा रहा होता है उसका assistant उसे बोलता है कि तुमें इतना अच्छा सब benefit यहां मिल रहा है तुम क्यों छोड़ कर जाना चाते हो यह एक dream job है तुमें apartment मिली है अपने apartment मिली है कार मिली है अच्छा office है तुमें यह सब छोड़ कर क्यों जाना चाहिए उसका assistant उसे पूछता है कि मुझसे तो कोई गलती नहीं हुई स्वाल बोलता है कि तुम तो एक A1 हो उसका assistant फिर बोलता है कि तुमें अच्छा bonus भी मिला है अगर तुम छोड़ कर चले जाओगे तुमें वो bonus भी वापस करना पड़ेगा वो bonus बहुत ही बड़ा होता है और soul को वो वापस नहीं देना होता फिर वो उसका agreement देखता है उस agreement में उसे पता चलता है कि उसने quit किया तो उसे bonus भी वापस करना पड़ेगा पर अगर वो fire हुआ तो उसे कोई भी bonus वापस नहीं देना पड़ेगा वो अपने assistant को बोलता है कि यह सब अपने mind से खयाल निकाल दो मुझे नोकरी नहीं चोड़नी है तुमने मुझे समझाया और मैं अब समझ गया हूँ Saul फिर अब decide कर लेता है कि उसे fire होना है वो बहुत ही अजीबों गरीब तरह के suit buy कर लेता है जब वो office पोचता है वो है एक बड़ा mixer उसने लाया हूँ होता है सब लोगों को वो disturb करता है अगले कुछ दिन वो ऐसे ही लोगों को disturb करता है वो toilet जाता है और flush नहीं करता उसका बहुत सब लोगों को बोल रहा होता है warning दे रहा होता है कि अगर तुमने अगर flush नहीं किया तो यह बहुत ही बुरा होगा Saul अपने आप ही admit कर लेता है कि मैंने फ्लश नहीं किया था पानी की इतनी कम तरता है और मैं पानी को वेस्ट नहीं करना चाता उसका boss उसे फिर भी fire नहीं करता फिर वो अपने office में होता है और एक अजीब हो गरीब instrument लेकर आता है बहुत ही बेसुरा वो बचा रहा होता है फिर उसका boss उसे चीट जाता है उसे फिर वो fire कर देता है उसे बोलता है कि मुझे पता है कि तुम यह अपना bonus रखने के लिए कर रहे हो मैं इस पर तुमें trouble में ला सकता हो तुम पर case कर सकता हो पर मेरे पास इतना time नहीं है उसका boss उसे बुचता है कि तुम ऐसा सब क्यों कर रहे हो Saul बोलता है कि मैंने पहले efforts डाले थे पर यह work नहीं हो पाया मैं अकेला ही काम कर सकता हूँ फिर Saul उसे बोलता है कि तुम एक अच्छा आदमी हो और वहाँ से चला जाता है Saul किम के पास उसके office में आता है वो से conference room में रिका जाता है और उसे बोलता है कि अब हमें हमारी separate practice टार्ट करनी चाहिए उसने एक logo बनाया होता है और card भी उसने create कर लिया होता है वो वो card उसे दिखाता है किम उस पर मना कर देती है Saul बोलता है कि मुझे तुमारे साथ काम करना है मुझे तुमारे साथ रहना है मुझे तुम चाहिए हो तो किम बोलती है मैं तुमारे पास ही हूँ मैं कहीं नहीं जा रही पर मैं यह नहीं कर सकती next sin में हमें दिखाए गया है माइक और उसके daughter-in-law एक बड़ा सा घर देख रहे होते है उसके daughter-in-law को वो घर बहुत ही पसंद आता है उस घर के सब फीचर उसके daughter-in-law उसे समझा रहे होती है वो बोलती है कि यह बहुत ही अच्छा नेवर हुड है और यहाँ crimes विकरा भी कुछ भी नहीं है वो बहुत ही satisfied होती है तो माइक बोलता है कि तुम्हें यह buy कर लेना चाहिए माइक उसे यह house gift करने वाला होता है Saul उसके office में जो cocoa baller desk होता है वो buy कर लेता है और उसके जो पुराना office होता है nail salon का वहाँ वो लेकर आता है next scene में हमें दिखाया गया है कि माइक अब Salamanca पर नज़र रख रहा है Salamanca के पास कौन आता है कौन जाता है इस सब operation पर वो नज़र रख रहा होता है next scene में हमें दिखता है कि किम की interview हो रही होती है उसके qualification वेगरा सब वो question उसे पुछते और फिर उसे बोलते हैं हमें तुमारी personality के बारे में बताओ तुम कौन हो ये हमें बताओ किम उने बोलती है कि मैं एक small town से हूँ ये border पर हमारा घर होगा करता था मेरा जो town है तुमें उसके बारे में कभी सुना भी नहीं होगा मुझे जिन्दगी से और कुछ चाहिए था मुझे ज़्यादा चाहिए था इसलिए मैं वहाँ से चली गई अगर मैं वहाँ से नहीं जाती तो मेरा future बहुत ही घटिया होता मैं किसी shop owner की वीवी होती और मुझे मेरी career में excel करना था वो सब उससे बहुत ही खुश हो जाते है और उसका job वहाँ पक्का हो जाता है वो उसे offer देने वाले होते है किम जब बाहर आती है वो Saul के offer के बारे में फिर से सोचती है फिर वो Saul के पास आती है वो बोलती है कि हम एक office में काम कर सकते है हम एक बड़ा office rent करेंगे वहाँ की electricity secretary बहुत सारी चीज़े हम शेयर करेंगे पर हमारी जो practices होगी वो separate होगी Saul को वो इतना पसंद नहीं आता फिर भी वो किम के लिए मान जाता है यही एपिसोड कतम हो जाता है